Hello Students, Welcome to UBSS, O-Level Series का election no.3 है और पिछले वीडियो में हमने देखा था कि वेब डिजाइनिंग क्या होती है और वेब साइड क्या होती है, वेब पेजिस क्या होती है और कई सारी चीज़े हमने देखी थी और इस वीडियो में हम देखें कि front end and back end application क्या होती है और front end and back end developer क्या होते हैं ठीक है तो यहाँ पर अगर हम sword में बात करें तो front end और back end ये दो term होती है जो web designing और programming की field में use की जाती है ठीक है front end development और back end development ये दो अलग-अलग term है और ये दोनों ही एक दूसरे से बिलकुल अलग है ठीक है इन दोनों का ही web designing में इस्तमाल होता है लेकिन ये दोनों एक दूसरे से बिलकुल ही अलग है ठीक है आगे बढ़ते हैं यहाँ पर सब सब पहले देखते हैं कि front end development क्या होता है तो अगर यहाँ पर हम बात करें front end development की तो अगर हम एक बात करें website की माल लेते हैं पहले एक एंटरनेट से कोई भी website उठाते हैं तो उस website में आपको जितना भी दिखाई दे रहा है ठीक है जितना भी आपको content दिखाई दे रहा होगा वो आपका जो होता है वो front end development के थूरू बनाया गया होता है या फिर उसको हम बोलते हैं front end ठीक है तो यहाँ पर अगर हम practical की बात करें तो आपको हम एक website open करके उसमें practical आपको समझाते हैं फिर उसके बाद definition पर आते हैं ठीक है तो example के लिए हाँ पर हम कोई भी website open कर लेते हैं जैसे यहाँ पर हमने ndsclasses.com एक website है यहाँ पर इसको हमने open कर लिया है तो इस website में आपर आप की front end का काम होता है ठीक है यह सब आपका front end के अंतरगत आता है ठीक है और कर हम back end की बात करें तो example के लिए हाँ पर हम चलते हैं new student में ठीक है तो यहाँ पर आप new student में एक form देख पा रहे होंगे कि अगर कोई भी नए student है तो इसमें form बरके अपना admission करवा सकता है तो यहाँ आप पर भी आब आप जो भी देख रहे हैं आपको name अपना डालना है और class आपको select करनी है email id और यह सारी चीजे इसमें आपको select करनी है और select करने के याणि कि सारी चीज़े आप फिल करने के बाद में जो आप submit button पर click करते हैं समझ गए न तो submit button पर click करने से पहले यादि कि ये वेब server में कहा जाती है, लब store हो जाती है, ठीक है, तो ये जो submit button पर coding की गई है, programming की गई है, कि submit करते ही सारी detail जो है वो इस database में, इस server में ऐसे जाके इस तरह से store हो जाएं, तो ये जो programming होती है, ये आपका होता है back end, समझ गयोंगे I think ठीक है, ये क्या होता है, back end जो आप को दिखाई नहीं देता, आप यहाँ पर submit button पर click करेंगे, तो उसका जो code अगयरा होगा, वो आपको नहीं दिखाई देगा, directly आप जो है, आपका जो form है, वो submit हो जाएगा, सारी detail जो है, वो server में store हो जाती है, तो यहाँ पर जो server में detail store कराने का जो method है, जो coding की जाती है, ज किसी भी website का अगर आप code देखना चाहते हैं, कि वो उसके लिए क्या code लिखा गया है, तो उसके लिए आपको right click करना, और यहाँ पर आपको चले जाना, view page source में, ठीक है, view page source में आप जाएंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि उस website को बनाने के लिए, यहाँ पर क्य गताती हैं, ठीक है, इन तीनों language से ही front end यानी जो आप देख पा रहे हैं, वो सारा कुछ HTML, CSS और Java script से design किया जाता है, और यहाँ पर जो back end होता है, ठीक है, जो back end में काम करता है, उसके लिए यहाँ पर programming language, PHP, या फिर Python, ठीक है, और या फिर C++, या फिर Java का इस्तमाल किया जाता है, यह आपके programming language होती है, और भी बहुत सारी programming language होती है, जिनका इस्तमाल back end में किया जाता है, server side जिसको बोलते हैं, ठीक है, इसको server side भी बोलते हैं, तो यहाँ पर दो प्रकार के वेक्ति भी होते हैं, developer भी होते हैं, एक developer होता है, जो की web को design करता है, यानी कि उसका इसे दिखेगी website, वो सारा कुछ HTML, CSS और Java script से ready करता है, और दूसरा जो developer होता है, वो back end में काम करता है, वो देखता है कि कौन सा program किस चीज के लिए लिखना है, वहाँ पर कैसे data store कराना है, यह सारी चीज़े जो होती है, वो back end में होती है, और इसका developer अलग होता है, और कभी कभी क्या होता है, कि दोनों का developer सेम होता है, उसको बोलते है, full stack developer, ठीक है, full stack developer, यानि कि जिसको दोनों चीज़े आती है, वो full stack developer कहलाता है, तो समझ गयोंगे, I think कि website जो है, वो दो category में बाटी गई है, front end और back end, यहाँ पर आप जितना भी code देख रहे हैं, वो सब front end का है, back end का code आप नहीं देख सकते किसी भी website का, ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर आपको front end और back end अपने practical बता दिया, अब आप यहाँ पर definition पढ़ सकते हैं, इसमें वही चीज़ लिखी गई है, यह देखे, front end development उन सभी चीज़ों का प्रबंधन करता है, जो upio करता अपने browser या application म यानि की उस पर अपना काम कर सकता है, जिसे front end का जाता है, इस application को client side के रूप में भी जाना जाता है, या hyper text markup language यानि html और javascript और cascating style ct यानि की css, हमने बता है html, css और javascript जैसी तकनिक्यों के सयोजन का उपयोग करके बनाया जाता है, front end developer web page पर button, menu, link, graphics और अधिक सही तत्यों का अनुगो और design करते हैं, वही चीज है, website में आप जो भी images, button, menu, जो भी देखते हैं, वो सारा का सारा HTML, css और javascript से बनाया गया होता है, ठीक है, तो यह होता है आपका front end, और बाकी यहाँ पर उपर बढ़ें, तो यहाँ पर आप जो है, html की और css की और javas script पी definition देख सकते हैं, और बाकी detail में आगे आपको और मिलेगी, ठीक है, यहाँ पर अगर हम sort में बात करें, तो html hypertext markup language, एक website का mall है, जो सभी design और कारिशमता प्रदान करती है, या hypertext और markup language का संयोजन है, hypertext markup language, इसका full form है, तो hypertext क्या होता है, ठीक है, तो किसी भी website पर अब जो भी text देखते हैं, वो होता है आपका hypertext, ठीक है, वो सारा का सारा text जो होता है, वो क्या होता है, आपका hypertext कहलाता है, ठीक है, markup language, यानि कि markup language इसलिए क्योंकि ये mark को समझती है, mark यानि कि किसी भी text को, word को, सब्द को, इस चीज को समझती है, space या फिर enter को नहीं सम ठीक है, और बाकी इसके बारे में, जो हम डिटेल में पढ़ेंगे, तो आपको अच्छे से समझायागा कि ये hypertext markup language क्या है, ठीक है, यानि कि HTML क्या है, और ये कैसे काम करती है, ये container की तरह काम करती है, यानि कि कि किसी भी website का structure होता है, जो धाचा होता है, वो HTML से ही बनाया यहाँ पर जो Java script होती है, ये front end में भी आती है, ठीक है, और back end में भी आ जाती है, क्योंकि ये Java script ऐसी language है, यानि बिना किसी server के translate हो जाती है, इसको किसी भी server की जरूत नहीं होती है, जबकि programming language जो है, PHP और Python, Java, इन सभी को translator की या फिर server की जरूत पढ़ती है, जबकि Java script को server क जरूत नहीं पढ़ती है, और ये front end और back end दोनों में काम करती है, ठीक है, लेकिन ज्यादा तरो front end में इसका इस्तमाल गिया जाता है, कभी कभी जरूत पढ़ने पर back end में भी इस्तमाल कर लिया जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर HTML, CSS और JavaScript तीनों का काम आपको समझ आ गया, इसको हम डेटेल में practical देखेंगे, तो बहुर बहुतर समझ आएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर front end framework and library, ठीक है, तो देखें framework क्या है, ठीक है, framework क्या होता है, कि जैसे CSS language आपकी यह क्या करती है, यह किसी भी website को design करने के लिए इस्तमाल की जाती है, तो यहाँ पर हमें बह लिए बटन चाहिए, तो उसके लिए आपको CSS का code लिखना पड़ेगा, जो कि काफी line का और काफी बड़ा हो सकता है, ठीक है, लेकिन framework में क्या होता है, कि framework में जो code होता है, वो पहले से ही लिखा गया होता है, और उसकी एक class होती है, class होती है, हम ऐसे समझ सकते हैं, उसका म Doncat, हमारी website में जुड़ जाता है, ठीक है, तो यही होता है framework, तो यह framework जो होता है, वो CSS का भी होता है और Java script का भी होता है, ठीक है, तो जो आपका W3, ठीक है, W3.CSS framework है, यह CSS का framework है, और एक framework आपका है bootstrap, यह दोनों ही CSS का framework है, और यहां पर हम जो पढ़ेंगे, W3.CSS framework तो समझ गयोंगे कि framework क्या होता है framework का मतलब कि इसमें आपको लिखा लिखाया code मिल जाता है इसी तरह से अगर हम बात करें यहाँ पर देखें AngularJS, ReactJS यह सब क्या है Java Script के framework है ठीक है यह क्या है आपके Java Script के framework होते हैं और आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्योंकि देखें theory आपको तभी समझ आएगी जब आपने practical किया होगा तो जब आपको हम practical करवाएंगे आगे चलके दो-तीन दिन वीडियो आने के बाद में जब आपका practical start होगा उसके बाद में जब हम revision time में आपको यह theory पढ़ाएंगे तो आपको बिल्कुल एकदम फटा फट समझ में आएगी ठीक है इसलिए अभी ज़्यादा detail में नहीं पढ़ा रहे है क्योंकि जब आपको practical अच्छे से करवा देंगे उसके बाद में theory आसानी से समझा जाएगी अभी अगर हम आपको बताते हैं तो इसको आपको रटना पड़ेगा जो की सही नहीं है confusion create कर देगा आगे चलके यहाँ पर जो jQuery है यह भी आपका framework है ठीक है चलिए तो यहाँ पर front end की बात होगी अब बात कर लेते हैं back end development के बारे में हलाकि हमने sort में बता दिया है कि back end में जो है वहाँ पर programming language का इस्तमाल के जाता है PHP, C++, Java, Python, JavaScript ठीक है तो यह जो java script है यह front end और back end दोनों में काम करती है फिर उसके बाद यहाँ पर है client और server scripting language ठीक है client और server तो यहाँ पर हमने बताया client किसको बोलते है आपका जो browser होता है ठीक है आपका जो browser होता है उसको बोला जाता है client और server जहाँ पर आपकी website store होती है ठीक है online internet पर वो आपका होता है server तो यहाँ पर client और server दो चीज़े समझा गई होंगी client यानि आपका browser और server यहाँ पर आपकी website store है तो जब भी हम कुछ भी website पर search करते हैं तो हम client के जरीए server को एक request भेजते हैं ठीक है यहाँ पर आप नीचे diagram में देख सकते हैं देखें यहाँ पर diagram में बदाया गया है यह आपका computer है यह आपका computer है यानि कोई वेक्ती है person है और इसमें browser open है कोई भी और यहाँ से जब भी वो कोई चीज़ सर्च करता है तो वो एक request जाती है server के पास और website जो होती है जिस भी topic को आप सर्च कर रहे हैं उससे related जो website होती है वो server के पास already store होती है फिर यहाँ पर कई सारे software crawler होता है search engine होते है इन सभी का इस्तमाल करके जो भी आपने यहाँ पर search किया है उससे जुड़ा हुआ result वहाँ से आपको response message देती है नि आपको वापस response देती है उस server से data को उठा करके समझ गयोंगे I think तो यहाँ पर यह क्या है आपका client है और यह क्या है आपका server है जिसमें database में आपका data store है database में क्या होता है जैसे थोड़ी दिर पहले हमने example उठाया था कि आपने जो है new student के लिए form apply किया और जैसे ही submit button पर click किया तो आपका जो data होता है वो कहां store हो जाएगा database में और यह जो database है यह कहां store है server पर ठीक है यानि memory में समझ गयोंगे I think तो यह आपका एक पूरा diagram है client और server का किस तरह से काम करता है यहाँ पर बीच में यहाँ पर देखे TCP और IP protocol का इस्तमाल होता है यह आपका HTTP client है यानि कि browser यहाँ पर यह आपका server होता है चलिए तो यहाँ पर यह तो समझ आ गया आगे बढ़ता है इसमें देखते है क्या क्या बचा है तो client side scripting language ठीक है तो हमने बताया था client side scripting language यानि client side बोलें या फिर हम front end बोलें एक ही बात है ठीक है front end और client side एक ही बात है इसी तरह से server side और back end एक ही बात है ठीक है दोनों चीज़े मलब यह दोनों चीज़े और यह दोनों चीज़े सेम है इसको आप याद कल लें तो यहाँ पर हम front end की बात करें तो वही client side scripting language इसमें html, css, css यह सारी चीज़े आ जाती है और यहाँ पर अगर हम बात करें server side की तो इसमें आपका वही php, c++, c++ यह सारी चीज़े आती है ठीक है आगे बढ़ते हैं यहाँ पर बागे इसको detail में आप पढ़ लेना यहाँ पर server side scripting language के कुछ point दिये गए है जब उपयोग करता browser server से unroad करता है तो कई इस्तियों के आधार पर dynamic page बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है ठीक है तो हमने आपको बताया था कि static website होती है और dynamic website भी होती है तो dynamic website जो होती है उसमें जो है front end और back end दोनों का इस्तमाल किया जाता है इसेश का ध्यान रखना और आपकी जो static website होती है वो आपकी जो होती है वो front end पे बनाई जाती है यानि कि सिर्फ उसमें html और css का इस्तमाल होता है सिर्फ html और css का इस्तमाल होता है वो हम static बनाएंगे तब भी हमारा काम जो है वो चल जायगा क्योंकि news में का होता है सिर्फ हमें उसमें जो लिखा हुआ है उसे read करना होता और वहाँ पर कोई action लेना नहीं होता है तो इसलिए वहाँ पर static भी होगा तब भी काम चल जायगा लेकिन यहाँ पर फिलाल तो सारी website है वो dynamic ही होती है आज कल की जो भी होती है चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर और यहाँ पर बतायागा कि जो server side है उसके लिए कई सारी language इस्तमाल की जाती है php, jsp, asp, asp.net, ruby, pearl ठीक है सबसे ज़यदा php استعمال होती है आफ भी python जो है वो trending में आ रही है python का भी इस्तमाल देरे बढ़ रहा है लेकिन अभी तक들이 php सबसे ज़यदा इस्तमाल हो रही थी और जो facebook है facebook के बारे में सभी को पता होगा तो facebook website है वो भी php का ही इस्तमाल करती है ठीक है और भी कई सारी बड़ी बड़ी website हैं जो PHP का इस्तेमाल करती हैं और कई Python का भी इस्तेमाल करती हैं कुछ Java का इस्तेमाल करती हैं अलग-अलग website अपना अलग-अलग programming यूज करती हैं तो यहाँ पर आपको client side और server side दोनों के बारे में अच्छे से पता चल गया होगा उसके बाद अगला topic यहाँ पर है responsive web designing अब responsive web designing क्या होती इसको देखते हैं आपर responsive web designing एक दरस्टी code है जिसके जिससे एक designer एक web page बनाता है जो device के प्रकार के आधार पर खुद को पृतकरिया देता है या उसका आकार बदलता है यानि आपके responsive website वो website होती है जो device के हिसाब से अपने website का आकार अपने आप ही बदल लेती है जैसे कि आजकल जितनी भी website आ रही है सारी की responsive website आ रही है अगर आप उनको mobile phone में open करेंगे तो वहाँ पर भी वह सही से खोलती है और आप उनको desktop या laptop पे खोल रहे है तो वहाँ पर भी जो है वह वह सही से ήταν ओपन होती है ठीक है तो यह जो website होती है responsive होती है अगर कोई website responsive नहीं होगी तो अगर आप उसे mobile phone पर खोलेंगे तो वो सही से नहीं दिखाई देगी अच्छे से वो नहीं दिखाई देगी ठीक है तो responsive का मतलब सीधा सा होता है कि जो website अपना आकार device के हिसाब से automatic यानि अपने आप बदल लेती हैं उसको बोलते है responsive web designing या फिर responsive website ठीक है फिलाल थो हम bootstrap इस playlist में नहीं पढ़ेंगे या लेवल में नहीं पढ़ेंगे इसमें हम पढ़ेंगे w3.css ठीक है ये भी responsive website बनाती है तो यहाँ पर आपको हम example देते हैं तो आपको better समझायागा यहाँ पर हम कोई भी website open करते हैं माल लेते हैं यही website ले लेते हैं इसको back करते हैं तो अभी आप जो website देख बार हैं यह एक responsive website है और अभी यहाँ पर desktop में open कर रखा है अब इसे हम mobile phone में open करते हैं ठीक है तो यहाँ पर एक option मिलेगा आपको mobile phone के लिए ठीक है तो इस पर अगर टिक हटा देंगे तो यह वापस desktop mode में आ जाएगी और यहाँ पर टिक कर देंगे तो यह आपका mobile phone में website दिखाई देगी और इसमें जितने भी due थे जितने भी इसमें section थे वो इस तरह से एक के उपर एक एक के उपर यहाँ पर लग चुके है यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम इसकी बात करें में desktop mode में अगर इसको बंद कर देंगे तो यह automatic desktop mode में आ जाएगी तो desktop mode में यहाँ पर आप देखेंगे कि एक row में आपके यहाँ पर चार section दिये थे जबकि phone mode में आपका एक ही section दिखाई दे रहा था अगर हम यहाँ पर फोन मोड में भी यह चार दिखाई देते, यानि इतनी बड़ी स्क्रीन में ही यह एक ही रो में चार कॉलम दिखाई देते तो यह ज़्यादा सही नहीं लगती, ठीक है, तो यही होता है responsive web designing, और इसको भी हम देखेंगे, फिलाल यहाँ पर आपको responsive क्या हो आप्त होता है, और दूसरा chapter है हमारा editor, ठीक है, जो O level का दूसरा chapter है, वो editor है, दोनों जो chapter थे, वो काफ़ी छोटे-छोटे थे, पहला और दूसरा, इसलिए हमने दोनों को एक मिला दिया था, तो यहाँ पर अभी दूसरा chapter है editor, और editor यानि कि जिस पर आप coding करते हैं, HTML, CSS, JavaScript की है नहीं कि अगर आपको website बनाना है, तो उसके लिए आपको एक software चाहिए, जिस पर आप coding करेंगे, तो उसी को बोलते हैं editor, ठीक है, तो यहाँ पर इसमें बतायागे है कि आप free के editor internet से कैसे download करेंगे, और अपने computer में कैसे install करेंगे, ठीक है, और कई सारे editor है, और हम अगली वीडियो में देखेंगे, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, ओके सो थांक्स पर वाचिंगे वीडियो